हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो और चानल अल इन वन वीडियोज मैं हूँ प्रतिक और आज हम फिर से एक नए टॉपिक के साथ आ गए है आज मैं आपको डैट्सन रिडिगो के ओडोमिटर को कम्प्लिटली एक्स्प्रेंड करूंगा उसमें क्या-क्या इंफोर्मेशन ओड इसमें अलग-अलग इन्फोर्मेशन और अलग-अलग जानकाई गाड़ी की हमें मिलती है तो चलिए मैं अभी आपको एक-एक करके एक्स्प्लेंड करूंगा मेरी गाड़ी मैंने चालू रखी एगनिशन पर क्योंकि आपको पता चल सके तो चलिए देखते हैं आपको दि थाउजन आर स्लैश मिनिट यानि कि एक मिनिट में हजार चक्कर ये एक, दो, तीन, चार, पाच ये जो डिजिट है ये थाउजन को मल्टिप्लाइ करते हैं तो ये जो है ये आर्पियम का इंडिकेटर है उसके बाद यहाँ पे आप एक डिजिट देख रहे हैं सत्रा हजा किलोमेटर 27 ये जो है ये किलोमेटर है अब तक मेरी गाड़ी इतनी चल चुकी है अब आप देखेंगे यहाँ पे अलग-अलग इन्फोर्मेशन आएगी ये है टोटल किलोमेटर 17,027 उसके बाद ये ट्रिप अभी मैंने जो पिछली ट्रिप की थी उसमें मैं 345 किलोमेट ये अब हर बार स्विच कर सकते है यानि कि रिसेट कर सकते है इसके बाजू में एक ये बटन दिया होता है आप देख सकते है इसको दबा के रखने से ये रिसेट हो जाता है इसके बाद ये एवरेज अभी फिलाल मेरी गाड़ी 23.5 किलोमेटर पर लिटर माइलेज दे रही ये आपके चलाने पर डिपेंड है ये कम जादा होते रहता है इसके बाद ये किलोमेटर पर लिटर ये आप शिफ्ट कर सकते है ये डिस्टंस टू एमटी है यानि कि आपके पेट्रोल फियोल टैंक में कितना पेट्रोल है उसमें ये कितना जाएगी उसका डिजिट लगते हैं और फिर से टोटल किलोमेटर्स तो यह आपको पता चल गया इसके बाद आपको यहाप एक गेर लीवर जैसी एक सिम्बॉल दिख रहा है ब्लैक कलर का उपर दंडी है उपर राउंड शेफ है और नीचे दो लाइन से यह गेर का सिम्बॉल है यानि कि यह जो हमारी गेर स्की होती है यह देख सकते है आप यह वाली इसका सिम्बॉल है यह क्यू है तो आप उसके उसके बाजू में इस साइड में यहाँ पे इसके और यह फ्यूएल का जो सिम्बॉल है इसके बीच में उपर आरो और नीचे आरो ऐसे दो आरो आते है जब हम गाड़ी चलात तो gear change करने के लिए वो arrows दिखाता है यानि कि अगर आपको speed बढ़ा रहे और उपर का अगर arrow आया अपवोड direction वाला arrow तो आपको उपरी gear डालना है और अगर आप slow हो रहे हो और नीचे ले direction वाला arrow अगर आया तो आपको gear नीचे करना है यानि कि उपर के gear से नीचे के gear में आना है तो यहाँ पर gear indicator भी है gear shift indicator यह बहुत बढ़िया चीज है डेट्सन ट्रीडिगो के odometer में उसके बाद यहाँ पर यह जो है यह fuel indicator है आप देख सकते दो blocks दिख रहे है total 6 block का fuel indicator है उपर के सभी block 4-4 liter के है और सबसे नीचे वाला जो block है वो 7 liter का है total यह जो fuel tank है 27 liter के fuel tank है तो इससे आपको पता चल जाता है कि आपके गाड़ी में कितना fuel है दोस्तो पसीना बहुत आ रहा है तो पसीने की वज़े से यह हो गया माफी चाहता हूँ तो चलिए दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको proper odometer समझ में आगा आ गया होगा और वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को like कीजिए share कीजिए और चैनल को ज़रू subscribe कीजिए दोस्तो जल्दी से जल्दी 1000 subscriber कंप्लिट करने है और अगर आपको कुछ curies हो तो आप comment में जरूर लिख सकते है तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तो